नमस्कार आप देख रहे हैं बीडी नियूज बिहार और मैं हूँ पंकस भड़ चुनावी यात्रा के द्रम्यान आज हम सदर परखंड के अंतरगत परना पंचायत में पहुंचे हुए और परना पंचायत की इस्तिती जो है वो हम आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं कि परना पंचायत की इस्तिती कैसी है लेकिन क्या परिवर्टन हो सकता है चुनाव कुछ नया गुल खिलाने जा रही है इन तमाम सवालों के साथ हमारे साथ कुछ यहां पे ग्रामीन और एक परत्यासी भी हैं जिन से हम चर्चा करेंगे जिनके नामों की काफी चर्चा है छेत्र में रबिंद्र कुमार निराला जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं निराला जी आपका स्वागत करते हैं हम बिटी नियूस में हम आप से यह जानना चाहते हैं कि लगातार आप च चुनाव हम हार गए पिछले बार की चुनाव में हमने चुनाव नहीं लड़ा इस बार हम चुनाव की मैदान में आये हैं पिछली बार चुनाव नहीं लड़ने का कारण कुस्तो हो गए पिछली बार चुनाव इसलिए नहीं लड़े जिनके उपर मैंने बहुत ज्यादा लगातार आप समाजिक कामों में बढ़ चड़ के हिस्सा लेते हैं काफी आपके नामों की जिले में भी चर्चा होती है कहां कमियां रह जाती हैं जो समाज का सरवांगीन विकास नहीं हो पाता है कमियां सबसे पहले जो परतिनिधी जिन लोगों पर भरोसा आम जनता मद्दाता भरोसा करती है जिन परतिनिधीयों पर वो जब निर्वाचित होते हैं उमिदवार जब निर्वाचित होके आते हैं तो वो विश्वास जनता को खो जाती है इमंदारी और करमटता से काम नहीं करती है मैं जो व्यक्तिगत रूप से समझता हूँ यदि उम्मिदबार सही लोग को चुने जनता जनता मालिक होते हैं और प्रतिनिधी जो होंगे अगर इमंदारी से करमठता के साथ काम करेंगे निश्चित रूप से पंचायत की सरवांगिन विकास होगी और पंचायत विक से मालिक समझा जाता है आप भी बहुत अच्छे समाजी चाइज करता रहें बताएंगे से जनता बास्तविक में मालिक भी हैं जनता जो है आज तक जो हम देखे हैं मोका दिए अगर खारा नहीं उत्रे हैं उनको बदलने का कम हमारे पंचायत की जनता नक्या है जो कि इतिह उसके बाद विनोज भरोसा किया विनोज जी भी खरा नहीं उत्रे हैं इस बार इतनो भूचाल मचा हुआ है चर्चा का विशय है जो निरला जी बहुत अच्छे करिडेट है इस चर्चा समाज मेसेज है यह चर्चा का विशय है कहीं कहीं खुट आता है एक जराशा जो पैशा खर्च नहीं करें इस सचाई है सचाई है पैशा खर्च नहीं करें क्योंकि इनके पास है नहीं पैशा कहां सखर्च करते हैं क्योंकि समाजी के उकाज करता है और सुरू से यह अपना समय जो है पॉल्टिक्स में ब्राइब पयों कि तक किया है। पुलिखली बत्राइब अपने में का दर्रीघर का चाहता है। बस चुनाओ कहीं डेट हैं तो अच्छा है यूग निरला जी है, निरला जी है, आपके हिसाब से क्या लाइए, ना है, हमने हिसाब से, हम तिनको जवरस्ति लाए हैं चुनाओ में, हमने एक दिन मंतरी जी से, मेडिया वाले पूछ रहे थे, पंचायची चुनाओ है आगे, क उनको खोज कर पैर पकर कर बिंती करकर आगरा करकर उनको लाना चाहिए पंचाई चुना लाना चाहिए उनको जोर सोर सो जिताना चाहिए बिल्कुल बिल्कुल सही बात है कि अच्छे प्रतिनिदियों का चुनाव होना निश्चित रूप से जरूरी होता है अगर आप अच्छे प्रत्यासी को नहीं जीताते हैं, तो ऐसी परिस्तिती में आपका विकास ही नहीं, पूरे समाज का विकास अबरुद्ध हो जाता है। अच्छी तरह से निर्वाह नहीं करते हैं, और वो अपना मनमानी करते हैं, नोच, खसोट, लूट, पाट यहीं चलता रहता है। रविंद्र कुमार निराला जी को सहयोग करेंगे। रविंद्र कुमार निराला जी आपका बार-बार सारे लोग नाम ले रहे हैं। आपको अगर जिम्मेदारी मिल जाती है, यहां की जनता आपको जिम्मेदारी देने के मूड में है, अगर जिम्मेदारी मिल जाती है, तो पहला काम क्या होगा आपका? जनता के द्वारा जब मुझे जवाब देही दी जाएगी, सबसे पहले मैं चोमुखी विकास के रूप में, सबसे पहले मैं स्वास्त पर ध्यान रखूंगा, और स्वास्त के सासा सिक्छा, सिक्छा में पराई में बहुत गरवरी होती है, टीचर स्वासमय पर नहीं आते ह पराई लिखाई ठीक से नहीं होता है, सिक्छा और स्वास्त मेला पहली परात्मिकता होगी, ठीक धंग से चले, क्या कहना चाहेंगे आप, तो किशान है, क्या लगता है सब चुनाव को देख करके, सब ठीक है अच्छे के ते हैं, कुनू गरवर चाहिते हैं, जैसे कि सब ठीक है, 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 सर आप पैक्स अध्यक्ष लगातार रहे हैं, यहां के किशानों को आप से कितना फाइदा मिला है, जब से हम जिस समय पैक्स अध्यक्ष नहीं थे, उस समय भी हम मने जिला में अपनी बात को रखे, भोलाव कि नदिक उस समय भी उखाद उपलोद कराये थे और अभी जो है इधर चार पंचायत की बात में कह रहा हूं जब से हम बने हैं तब से या लोन का सुधा किसान को देते हैं अभी LG गुरूप चला रहे हैं महला को भी सेवा दे रहे हैं और खाद तो हमारा कर्तब है हमरा कर्तब ह हम ख़ड़ा उतरे हैं दूसरी बात है समाज को सेवा में चय पंचायत हो या किसी को आफ़ज बिप्रत पर गया उसमें हम ख़ड़ा उतरते हैं उन्हीं बात नहीं है पंचायत मैंने प्यक्सा ध्यक्ष हैं तभी हमरा इतिहास भी है जो दू साल पहले रोड ने बना था आ आज महला में जश्चकवा जा रहा है निरला जी एक बात समझाने की कोसिस कीजिए आप कि क्या योजनाओं को जमीन पर उतार देने मातर से ही समाजिक विकास होता है जी नहीं योजना को सिर्फ उतार देने से समाजिक विकास नहीं हो सकती है समाजिक स्वहार्थ पुर्ण बातावरन की आप सकता है सब का साथ और सब का विकास के नारा के साथ विकास करना चाहिए नियाई के साथ यही सरवंगिन विकास का रूप रेखा बनेगा तो क्या लगता है कि आप इस काम को कर पाएंगे जी मैं बिल्कुल आत्म विस्वास के साथ मैं कहूंगा मुझे जब जबाब दही दी जाएगी तो मैं प्रियास करूंगा आज तक जितने मुखिया बने हैं मेरे समयकाल में जब से हमको हमने हो समाला है सब से बैतर सब से अच्छा कम करके दिखाने का मैं लालसा रखता हूं प्रियास करूँगा, जनता के बादा के साथ मैं अनुकूल मैं उतरूँ, ये मेरा सबसे पहला बादा है, कि मैं सही डंग से काम करूँगा। आप अपनी जनता को क्या कहना चाहेंगे। हम जनता से अपील करेंगे कि अपना कीमती वोट जाया ना करें, और ये पांच वर्सों का पर्व है, पांच वर्स में एक बार मोका मिलता है, सही और गलत का फैसला करने का, अगर हम गलत दिसा में वोटिंग करते हैं, तो हमें पांच साल तक गलती का एहसास करना परेगा, हम अच्छे बिचार से अच्छे प्रतिनिधी को बोट करें, और जो कहते हैं कि नहीं हम्रा इक काम के लखनी है, इन आख के लखनी वो नहीं देखना, देखना ये है कि हमारे समाज का भार किस नेता के जरिये सहाज आ सकता है, हम वेसे नेता को सपोर्ट करेंगे, बस जनता से मेरा यही अपील है दारू सराब का भी बड़ी चर्चा रहता है आपके छेत्र में पंचायत में जनपरतिनी धी भी दारू का धंधा करते हैं जो जील भी गए है बजापते वो बेल तहल पर निकले हुए फार भीवा केस चल रहा है भी बरतमान में हम लोग चाहते हैं वह इस कि नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं ये थे हमारे साथ जुड़े हुए और परना पंचायत के की लोग और प्रतियासी समिटी सदस्थ से We are हैं और मुखिया परत्यासी भी अब आप समझे कि यहां पे एक बात चर्चा में आई है कि दारू शराब और कई जनप्रति निधी का भी नाम आया कि जनप्रति निधी उसमें इनबॉल्ब हैं अगर ऐसे जनप्रति निधी आपके बीच वोट मांगने आते हैं तो आप उनसे सतर्क रहिए इसलिए सतर्क रहिए क्योंकि आपको मुखियारक नहीं चुनना है आप जिम्मेदारी देने चले ह हैं और जिम्मेदारी इस बात की कि समाज का सर्वांगीन विकास हो विकास आपकी चोखट को चुमें आप करें आप यहां के बरतमार मुख्या हैं आप पर दिल्ली का ठपा लग रहा है कि आप दिल्ली वाले लोग हैं देखिए मेरे पंचायत का दुरभाग था जो 2011 का होए थे और मह्फोज माुत असारी जीत हासिल किया थे उस टैम महफोज मायच आप इस या कोई एनिवडी चाचा भाइ जो भी जाते थे उनके पास तो सिधा कहते थे कहां इलिकी काम चुखो जो जो तो हर देव महकई छो उस टेम विपक्च में थे रविंद्र कुमान निराला जी जनता को छोड़के रविंद्र कुमान निराला जी भागे थे जनता को हम पे उमीद था जो दिली से बुला के मुझे सोला का चुनाव लराया और एक पैर पे खरा होके सब जाती के लोग हमें सपोर्ट करके जीत दिलाए उसके बाद भी पूर्व जुथे याब मेरा विपक्ज कह लीजिए वो ट्याग लगाते थे दिल्ली जही हो साइन कर वेल जनता के लिए हम अपना दिल्ली का बिजनेस त्याग दिये, हम अपने लिए नहीं त्यागे अगर मुझे पैसे कमाने का अगर सौक रहता तो हम दिल्ली में रहते, परना में नहीं रहते लेकिन मुझे किसी का घमन तोरना था, किसी का दबंगई तोरना था, किसी का बोली खराब था, उसको खतम करना था इसलिए हम पांच साल जनता का काम किये और अपना विचार अच्छा देते हुए और मेरा एस लोगन ही था अब की बार प्रेम विचार अगर मेरा प्रेम विचार सक्सेस हुआ होगा तो जनता पुनह मुझे जीत जिलाएंगे बाकी से जादे हम क्या करेंगे जो करने लाइक था हम काम किये काम में कहीं पिछे ने हटे और ऐसा ऐसा रोड था जो कभी सपना में लोग नहीं सपनाया कि भाय इस रोड को कोई खोल देगा उस रोड को चालू करवाए और आज कहते हैं कि मतलब दिल्ली दिल्ली जनता के लिए त्यागे हैं और अहीं बात कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि भाय दिल्ली जाएगा जनता का अशिरवाद मुझे अगर पराप्त होगा तो कोई भी चट्टान तोर देंगे जनता का अशिरवाद पराप्त नहीं होगा तो ये देला भी नहीं पोर पाएंगे आपको अपने काम पर तो भरोसा होगा भरोसा है और जनता भी भरोसा है क्या कहना चाहेंगे अपना जनता को यही कहना चाहेंगे कि पांच साल बना पांच साल उसका भी कार्जकाल देखे पांच साल मेरा भी देखे और रही बात अभी जो कुछ लोग आ रहे हैं वोट कटवा उस जनता को एक एक जनता को पता है कि कौन उसको पैसा दिया है और कौ और दलालों से सापधान रहें क्योंकि दलाली चार महना से कंटिनू चल रहा है कि कैसे विरंदर सर्मा को हराया जाए लेकिन जनता मेरे साथ है मुझे आसरवाद पराप्त हो रहा है डोर टोर गए आसरवाद लिए मुझे आसरवाद पराप्त हो रही है और मुझे confident है आत्म बल है कि जनता जो आशिरवाद मुझे दे रहे हैं मेरा जीत निश्चित है